तो दोस्तों, अगर आप नोट्स देख करके हारमोनियम सीखने में इंटरेस्ट रखते हैं, अगर कोई भी भजन का नोट्स देखने के बाद या कोई भी हिंदी गाने के नोट्स देखने के बाद अगर आप उस गाने को आराम से प्ले कर लेते हैं, तो आज की इस वीडियो पे मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जिसको देख करके आपका एमबी भी जो है कम खपत होगा और टाइम भी आपका बचेगा। और जैसे कि आप नोट्स देखते हैं और उसको फिर लिखते हैं, जैसे कोई हारमोनियम वाला सिखा रहा है तो उस गाने का नोट्स बता रहा है, अगर वो ट्यूटोरियल आपको दे रहा है तो उस गाने का वो नोट्स बता रहा है कि सा गा पा में ये जाएगा या धा पा नी में ये जाएगा, ऐसे वो बता रहे हैं, तो उसको आपको नोट करना पड़ता है, लिखना पड़ता है अपने डायरी पे। तो वैसे आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा। आज की इस वीडियो पे ऐसी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं जिससे आपको और भी ज्यादा सरलता अब लगेगा नोट्स देखकर बजाने में। तो जो भी हमारे बेसिक और जो भी हमारे फेमस भजन हैं उन सारे भजन के नोट्स आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगे, लिखने का कोई जरूरत नहीं है, आपके मोबाइल पर ही वो मिल जाएगा। तो चलिए उस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बता दूं, उसके बाद उस एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में भी मैं बताऊंगा। तो चलिए उस एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं कि उस एप्लीकेशन में हमको क्या-क्या चीजें मिल सकती है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो यही वो एप्लीकेशन है जिसमें हमको बहुत से भजनों के नोट्स मिल जाते हैं। इस एप्लीकेशन का नाम है हारमोनियम नोट्स। अब इसमें हम कैसे हारमोनियम के भजन के नोट्स देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे कृष्ण भजन हारमोनियम नोट्स आपको मिल जाएंगे, जहाँ पे काफ़ी पॉपुलर भजन आरती कुंज बिहारी की। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्थायी आरती कुंज बिहारी की, श्री गिरधर कृष्ण मुरारी की। ये अगर आप तर्ज को पकड़ लेते हैं तो बाकी जो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे नीचे में नोट्स, सा सा प प प म प प नी नी ध प म ग रे, ऐसे करके आपको उस चीज को वैसे ही तर्ज पे आपको उस हारमोनियम पे निकालना है। अब इसके बारे में एक वीडियो मैं आपको ऑफिशियली और बना के दूंगा कि इस नोट्स के सहारे हम हारमोनियम पे इस नोट्स को कैसे प्ले कर सकते हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो पे मैं आपको जो बता रहा हूं उससे आपको इस एप्लीकेशन को सिंपली डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे बहुत से भजन जो होते हैं, आरती जो होते हैं वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे यशोमती मैया से बोले नंद लाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। तो ये जो इसका म्यूजिक शुरू में जो चलता है स्केल सी शार्प, यानी कि सी शार्प से जो काली एक हमारा है वहीं से ये बहुत ही अच्छे से आपको नोट्स बता रहे हैं, तो वहां से आप इसको निकाल सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। अंतरा है इसका, देख लीजिए, तो इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे अगर हम नीचे वाले में जाते हैं आरती हारमोनियम पे, तो ये आरती हारमोनियम पे जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, ओम जय शिव ओमकारा, शिव जी का जो आरती है, ये बहुत सारे आरती आपको इसमें मिल जाते हैं, ठीक है। आरती कुंज बिहारी की, जय सरस्वती माता, जय लक्ष्मी माता, ओम जय जगदीश हरे। तो ये ओम जय जगदीश हरे जो है वो हारमोनियम सीखने वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप हारमोनियम जल्दी सीखना चाहते हैं तो इसके नोट्स को देख देख कर आप प्ले करना सीखिए। जैसे जैसे आप उस पर और आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको और भी ज़्यादा नॉलेज होता जाएगा हारमोनियम के बारे में, ठीक है। तो ये जो एप्लीकेशन है हारमोनियम नोट्स इसका नाम है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक आपको दे दिया, वहाँ से जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली से वहाँ पर जाके आपको डाउनलोड कर लेना है, कोई भी लॉगिन वॉगिन यहाँ पर नहीं होना है, सीधा आपका एप्लीकेशन डायरेक्ट ओपन हो जाएगा और ये चीज़ आपके इंटरफेस सामने में आ जाएगा। तो ये कृष्ण भजन अगर आपको सीखना है तो यहाँ पर जाएंगे तो कृष्णा भजन मिल जाएगा। बाकी आरती अगर आपको सीखना है तो यहाँ पे जाएंगे तो आपको आरती जो है वो सीखने को मिल जाएगा। बाकी इसमें जो नोट्स है उसको कैसे प्ले करना है इसके बारे में सीखने के लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज की इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।